नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों आज मैं आपके लिए फिर से एक नई वीडियो लेकर आ चुका हूं, जिस वीडियो में हम बात करेंगे इंडियन आर्मी में निकली एक और भर्ती के बारे में। तो दोस्तों जब से लॉकडाउन हटा है आप सभी को पता है कि इंडियन आर्मी में बहुत ही तेज़ी से भर्तियां होना स्टार्ट हो चुकी हैं, ठीक है। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम आपके लिए एक और भर्ती के बारे में डिटेल में बताएंगे, लेकिन उससे पहले दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की Notification आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए दोस्तों बिना समय गवाए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो जैसा कि आप देख सकते हैं दोस्तों, मैं अपनी जो भी वीडियो बनाता हूं आपको बिल्कुल प्रूफ के साथ में दिखाता हूं, लाइव प्रूफ दिखाता हूं, जिससे आपके लिए आपके दिल में ये ना रहे कि ये फेक वीडियो है। आप देख सकते हैं इस समय हम हैं join indian army की official वेबसाइट पर, और यहाँ से दोस्तों ये जो सेक्शन है जेसीज ऑब्लिक ओ आर एंट्री का, यहाँ से मैंने इस Notification को डाउनलोड करके रखा हुआ है। तो अभी मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पर कौन-कौन सी कैटेगरी की दोस्तों भर्ती निकली हुई है। उसके बाद में इस भर्ती से रिलेटेड जो भी जानकारी होगी वो मैं आपके लिए डिटेल में बताऊंगा। तो सबसे पहली कैटेगरी है दोस्तों सोल्जर जनरल ड्यूटी, जिसको हम नॉर्मल भाषा में जीडी बोलते हैं, ठीक है। तो सोल्जर जनरल ड्यूटी की जो दोस्तों आपकी एज लिमिट होगी वो साढ़े सत्रह से इक्कीस साल तक होगी, और आपकी जो डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए वो एक अक्टूबर उन्नीस सौ निन्यानवे से एक अप्रैल दो हज़ार तीन के बीच में होना चाहिए। अब यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों हाइट, तो यहाँ पर हाइट आपकी ली जा रही है 160 सेंटीमीटर फॉर जीडी। अब ये इतनी कम हाइट क्यों ली जा रही है वो मैं आपके लिए बताऊंगा। जैसे कि आप सभी को पता है कि यहाँ पर दोस्तों जो इंडियन आर्मी में हाइट ली जाती है वो अलग-अलग स्टेट के हिसाब से ली जाती है, ठीक है। कुछ स्टेट्स ऐसे हैं जहाँ पर 160, 157 सेंटीमीटर तक हाइट ली जाती है, और कुछ स्टेट्स ऐसे हैं जहाँ पर 170 सेंटीमीटर भी ली जाती है। तो पूरी की पूरी जानकारी मैं आपको दूंगा। तो यहाँ पर जो हाइट ली जा रही है दोस्तों वो 160 सेंटीमीटर ली जा रही है, आप देख सकते हैं साफ-साफ लिखा हुआ है यहाँ पे। उसके बाद में चेस्ट आपका 77 सेंटीमीटर, और जो आपका वेट होगा दोस्तों वो आजकल यहाँ से हटा दिया गया है, क्योंकि अभी आर्मी में पहले जैसा नहीं रहा, थोड़ा सा बदलाव आया है। उसके ऊपर भी मैंने एक वीडियो बना रखी है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है, जिसमें मैंने आपके लिए डिटेल में बताया है। अभी दोस्तों हुआ क्या है कि इंडियन आर्मी ने अपना पहले वाला तरीका ख़त्म कर दिया है। वेट का जो मिनिमम 50 केजी था, अभी आपकी एज और आपकी लंबाई के हिसाब से आपका वेट तय किया जाएगा, जिसके मुताबिक दोस्तों करीब आपका जो मिनिमम वेट होगा बावन केजी कर दिया गया है, और आपका मैक्सिमम वेट का पहले कोई लिमिट नहीं थी, लेकिन अभी आपकी जो मैक्सिमम वेट है उसका भी लिमिट कर दिया गया है। तो उस वीडियो को अगर आप देखना चाहते हैं जिसमें मैंने आपके लिए वेट के बारे में डिटेल में बताया है, तो उस वीडियो को आप इस वीडियो के आई बटन पर उसका लिंक मिल जाएगा, आप वहां से जाकर देख सकते हैं।
उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आपकी जो एजुकेशन क्यूआर होगा, आप सभी को पता है कि क्लास टेंथ पास मांगते हैं, यहाँ पर 45% मार्क्स होना चाहिए और किसी भी सब्जेक्ट में आपके 33% मार्क्स से कम नहीं होना चाहिए। तो ये तो होगी दोस्तों सोल्जर जीडी की बात, ठीक है। उसके बाद में हम चलते हैं यहाँ पर सोल्जर टेक्निकल। सोल्जर टेक्निकल की जो भर्ती निकली है इसके लिए एज लिमिट साढ़े सत्रह से तेईस साल और आपकी जो हाइट होगी वो 157 सेंटीमीटर, चेस्ट आपका 77 सेंटीमीटर और आपकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन होगी वो है दोस्तों ten plus two with physics, chemistry और मैथ। उसके साथ में आपके लिए इंग्लिश की भी ज़रूरत पड़ेगी। तो इन चारों सब्जेक्ट में ये चारों सब्जेक्ट आपके पास में होना ज़रूरी है और आपकी जो ओवरऑल परसेंटेज है ट्वेल्थ में वो 50% और किसी भी सब्जेक्ट में आपके 40% मार्क्स से कम नहीं होना चाहिए। उसके बाद में दोस्तों हम बात करते हैं सोल्जर Clerk, ठीक है। तो सोल्जर Clerk के लिए आप देख सकते हैं यहाँ पर आपकी एज लिमिट साढ़े सत्रह से तेईस साल, डेट ऑफ बर्थ आपकी एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल 2003 के बीच में, हाइट आपकी 160 सेंटीमीटर और चेस्ट आपका 77 centimetre, same as technical. अब यहाँ पर चेंज क्या हुआ है, वो चेंज ये है दोस्तों कि आपकी जो यहाँ पर इंटरमीडिएट पास आपको जो मांगा जा रहा है, इस इंटरमीडिएट में आपके 60% मार्क्स होना चाहिए और किसी भी सब्जेक्ट में आपके 50% मार्क्स से कम नहीं होना चाहिए। उसके बाद में आपके पास में दोस्तों मैथ और इंग्लिश होना ज़रूरी है। अगर आपके पास में मैथ और इंग्लिश है ट्वेल्थ में तभी आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट की तरफ चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है सोल्जर ट्रेड्समैन ऑल आर्म्स, ठीक है। तो सोल्जर ट्रेड्समैन की आप भर्ती के लिए देख सकते हैं यहाँ पर टेंथ पास है और नीचे आठवीं पास के लिए दिया गया है। एज लिमिट दोनों की सेम है, डेट ऑफ बर्थ दोनों की सेम है, हाइट दोनों की सेम है, चेस्ट भी दोनों का सेम है। बस यहाँ पर अंतर इतना है कि इसमें टेंथ पास लिया जा रहा है और यहाँ पर एट पास लिया जा रहा है। अब ये अंतर क्यों है वो मैं आपके लिए बिल्कुल डिटेल में अच्छे से समझा देता हूँ, ठीक है। ये अंतर दोस्तों इसलिए है कि जो एट पास की वैकेंसीज हैं ये केवल आपके लिए होती हैं मैस कीपर और हाउस कीपर के लिए, और बाकी जो ट्रेड्समैन हैं जैसे कि आपकी ई बी आर हो गए, बार्बर हैं, कुक्स हैं, ठीक है, जो भी ट्रेड्स हैं उनके लिए दोस्तों आपकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन मिनिमम होती है वो टेंथ पास होती है। तो अभी दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि ये जो भर्ती है वो इसके ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन हैं वो सात दिसंबर से स्टार्ट हो चुके हैं और आप इसके लिए पाँच जनवरी 2021 तक कर पाएंगे, ठीक है। उसके बाद में छः जनवरी से 2021 से आठ जनवरी 2021 के बीच में आपकी जो रजिस्टर्ड ईमेल आईडी होगी जिससे आप अप्लाई करेंगे ऑनलाइन, उस पर आपकी ईमेल आईडी पे आपके एडमिट कार्ड आ जाएंगे। और ये जो भर्ती है दोस्तों वो जनवरी 2021 के महीने में ही होनी है, ठीक है। अब ये भर्ती है किसके लिए वो मैं आपके लिए बता दूं। ये जो भर्ती है दोस्तों वो है त्रिपुरा स्टेट के लिए और ये जो भर्ती होनी है वो अगरतला में होनी है, ठीक है।
तो अगर आप त्रिपुरा के रहने वाले हैं तो आपके लिए बहुत बड़ा मौका है, आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। और ये भर्ती का जो दोस्तों लोकेशन है वो है अगरतला, ठीक है। तो इस भर्ती से रिलेटेड मैं मैंने आपके लिए पूरी जानकारी दे दी है। फिर भी अगर आपके लिए कोई डाउट हो तो आप मुझसे कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हैं। लेकिन उसके बाद में मैं आपको फिजिकल के बारे में थोड़ी सी जानकारी और दे देना चाहता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों जो फिजिकल है आपका वो सेम है आपका, 1.6 किलोमीटर की आपकी रनिंग होगी। उसके बाद में आपसे चिनअप लगवा जाएंगे और 9 फीट डिच और zig zag balance. 1.6 kilometre की रनिंग अगर आप ग्रुप वन में पास करते हैं तो आपके लिए 60 मार्क्स मिलेंगे, जिसके लिए आपको 5 मिनट 30 सेकंड तक का समय दिया जाएगा। और अगर आप 5 मिनट 31 सेकंड से 5 मिनट 45 सेकंड तक यही रेस को पास करते हैं तो आपको 48 मार्क्स दिए जाएंगे। और अगर आप 10 पुलअप्स लगाते हैं तो आपको 40 मार्क्स, 9 पुलअप्स लगाएंगे तो आपको 33, 8, 27, 7, 21 और अगर आप 6 पुलअप्स लगाते हैं तो आपको 16 मार्क्स दिए जाएंगे। उसके बाद में 9 फीट डिच और जिगजैग बैलेंस को आपको केवल क्वालिफाई करना होगा, इसके लिए आपको कोई भी मार्क्स नहीं दिया जाएगा। तो ये थी दोस्तों आज की वीडियो। अगर आप इस Notification को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे Telegram channel ShivaOnlineClasses से, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा, वहां से जाकर इस Notification को भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। लेकिन उसके उससे पहले मैं आपको एक बात और बता देना चाहता हूँ, अगर आपके लिए इंडियन आर्मी, एयरफोर्स और जो भी जॉब्स हैं दोस्तों उनके बारे में, डिफेंस की जॉब की बात कर रहा हूँ मैं केवल, अगर आपको कोई भी जानकारी चाहिए तो आप मुझसे डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हैं, मैं आपके इस हर सवाल का जवाब दूंगा, ठीक है। तो इसके साथ साथ मैं आपको एक बात और बता दूं कि दोस्तों हमारे चैनल पर आपके लिए इनकी जॉब की Notification के साथ साथ आपको इनकी तैयारी के लिए जनरल नॉलेज की वीडियोज़ भी मिलती रहती हैं और साथ ही साथ उनकी जो पीडीएफ फाइल होती है वो भी हम फ्री में आपको उपलब्ध कराते हैं। ये दोस्तों इनकी जो पीडीएफ फाइल है वो आप हमारे टेलीग्राम चैनल, जैसे कि मैं पहले ही बता चुका हूँ, ShivaOnlineClasses से जाकर फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।